2024 का लोकसभा चुनाव सामने है, ऐसे में अब भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार के द्वारा एक बड़ा फैसला caa को लेकर के लिया गया। 2019 के संकल्प पत्र में इस caa बिल का जिक्र भारतीय जनता पार्टी ने किया था और अब 2024 जब लोकसभा चुनाव सामने, ठीक उसके पहले ये बिल, ये कानून देश भर में लागू हो गया है। जनता क्या सोचती है, क्या चा-, कहना चाहती है, क्या समझ रही है इस कानून के लागू होने के बाद, क्योंकि विपक्ष के अलग-अलग बयान इस कानून को लेकर के सामने आ रहे हैं। लोगों की क्या राय है ये जानने के लिए हम जनता के बीच में हैं। अ, क्या नाम है आपका?
दीपू शुक्ला सर।
दीपू जी, caa कानून आ गया है, जान रहे हैं?
भैया इसके विषय में मालूम तो है लेकिन
कानून ठीक है, बेहतर है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
ठीक है भाई साहब, जो सरकार करे सब ठीक है।
वैसे इसको लेकर के जो विपक्ष की पार्टियां, अखिलेश यादव हो गए, ममता बनर्जी हो, सब सवाल खड़े कर रहे हैं।
नहीं, ये तो गलत है, जो सरकार करे भाई उसी पर सहमत रहना चाहिए।
और भी कुछ लोग हैं, क्या नाम है आपका?
हमारा नाम अब्दुल हकीम शाह है, मैं सिद्धार्थनगर ज़िले से हूँ।
caa कानून को लेकर के आप क्या सोचते
देखिए साहब, caa कानून तो अच्छा है, लेकिन इसमें एक काम गलत हुआ, क्योंकि इलेक्शन आ गया तो caa लगाए, क्योंकि अपना वोट बैंक बढ़ाना, यही इलेक्शन के बाद करते तो कितना अच्छा था। इलेक्शन के बाद इसको लागू करना चाहिए था, या 2019 में लगा था तो 20 में लगा देते कि जब इलेक्शन आ गया है कि कल इलेक्शन होना है तो उसमें caa लाना गलत है।
हैं? ये, अ, जैसे इन तमाम जो विपक्षी दल हैं उनकी तरफ से सवाल भी उठाए जा रहे हैं इस बिल को लेकर।
सवाल बिल्कुल सही है, उठेगा ही उठेगा। जब कल चुनाव आज caa लागू करोगे, ये इलेक्शन के बाद लागू करते, अब मान लो दस ल-, दस करोड़ लोगों को ये लोग अगर caa का दे देते, उससे पहले उनका इलेक्शन में वोट डालेंगे तो उसका किसका फ़ायदा होगा? इसको इलेक्शन के ये सियासी फैसला है, बाकी caa से मैं नाराज़ नहीं हूँ।
सि-, सियासी फैसला,
इसको इलेक्शन के बाद लागू करना चाहिए था सरकार को, ये नहीं कि कल इलेक्शन है तो इसको लागू कर दिया।
क्या नाम है आपका?
पुलकित।
पुलकित जी, caa को लेकर के आप क्या कहना चाहेंगे कि ये कानून कितना सही, कितना बेहतर नहीं, या जनता के लिए, देश के लिए कैसे देख रहे हैं?
हाँ, देखिए, स्थितियाँ जो हैं वो हमारे पड़ोसी मुल्कों में बड़ी विकराल हो चुकी हैं। आए दिन खबरें आती हैं कि वहाँ पर जो अल्पसंख्यक हैं उनके साथ बड़ी बदसलूकी होती है। ये कोई नई बात नहीं है, लगातार ये पिछले, अ, साठ सत्तर सालों से इस तरीके से चीज़ें चलती चली आ रही हैं। ब-, अब जो हमारे हिंदू भाई हैं या हमारे जो और अल्पसंख्यक हैं, पारसी हैं, सिख हैं, वो कहाँ जाएं? उनके सामने एक बड़ी समस्या है, उनको कौन देश नागरिकता देगा? कोई देश नागरिक, उनको नागरिकता देने को नहीं तैयार है। तो अगर हमारे उन दबे कुचले भाइयों के लिए जो प्रताड़ित हैं हमारे पड़ोसी मुल्कों में, उनको अगर हम नागरिकता देने के लिए कोई कानून लाते हैं कि जो इच्छुक है वहाँ से और जो प्रताड़ित है वहाँ से वो आकर के यहाँ नागरिकता ले सकता है, तो सन सैंतालीस में भी तो यही हुआ था ना, उधर से लोग छोड़ के आए थे देश, उनको यहाँ की नागरिकता मिली थी। इसमें गलत क्या है?
वो लोग कह रहे हैं कि फिर भारतीय कहाँ जाएंगे, विपक्ष कह रहा है कि अगर इन लोग को नागरिकता देंगे तो फिर भारतीय कहाँ जाएंगे, देश के लोगों को क्या होगा?
सर पूरा तो अखंड भारत था ना। जब नेहरू जी ने देश तोड़ा था तब क्यों नहीं सोचा था भारतीय कहाँ जाएंगे? उन जो लोगों को आना पड़ा था अपना घर परिवार छोड़ करके, दुकान जायदाद छोड़ करके, वो भारतीयों ने यहाँ कैसे सर्वाइवल किया? उसके विषय में भी तो फिर दो मिनट बोलना चाहिए ना खड़े होकर के कि वो बंटवारा क्यों हुआ था अखंड भारत का। तो भाई हमारे भाई हैं वो लोग जो वहाँ रह रहे हैं बेचारे, जो दबे कुचले प्रताड़ित हैं, जिनके ऊपर उनकी आठ आठ साल की बच्चियाँ उठा के लेके चले जाते हैं, बलात्कार होता है, बीस बीस लोग बलात्कार करते हैं एक एक रात में, बीस बीस लोग बलात्कार करते हैं उन बच्चियों के साथ। अरे दिल नहीं दुखता क्या आपका भाई? कैसे इंसान हो आप? वो कहाँ जाएं? दे दो ना उनको नागरिकता किसी दूसरे मुल्क में, सऊदी में नागरिकता दिलवा दो ना उनको, यूएई में दिलवा दो ना नागरिकता, कहाँ जाएंगे वो भाई? एकमात्र देश है भारत देश, तो दे रहे हैं तो इसमें क्या गलत कर रहे हैं? छप्पन मुल्क है ना तुम्हारे, काहे के लिए दिक्कत हो रही भाई? इसमें दिक्कत वाली कौन सी बात है? कहीं से भी गलत बात नहीं है।
विपक्ष का
उनको भी हम उनको भी हम रोहिंग्या दे रहे हैं, पूरे भारत से रोहिंग्या दे रहा हूं, वो दे दे नागरिकता, पाकिस्तान में दे दें, बांग्लादेश में दे दें, अफगानिस्तान में दे दें, दे रहा हूं रोहिंग्या।
आर
यहाँ जो हर वार्ड में पांच हजार रोहिंग्या बसा है, पूरे भारत के अंदर नौ लाख रो, नौ करोड़ रोहिंग्या है, ले जाए रोहिंग्या, दे नागरिकता, उनको किसने रोका है? व्यवस्थित रूप से दे जा करके। ये तो अरे विपक्षी की बात कर रहा हूं मैं, अपने मौसिया की बात नहीं कर रहा हूं, विपक्ष की बात कर रहा हूं, हम अपने ननिहाल की बात नहीं कर रहे हैं, विपक्ष ही दे जाके नागरिकता, उनको भेज दें और वो भी ले ले जाके, स्वतंत्र हैं वो।
कह रहा है कि सियासी फैसला,
अरे ये जो व्यवस्थित रूप से जो कार्य हो रहा है, जब जब देश का विभाजन हुआ था तो यहाँ के प्रधानमंत्री ने कमिटमेंट किया था कि वहाँ के अल्पसंख्यकों की जिम्मेदारी पूरी भारत सरकार लेता है, लेकिन वहाँ पे आज तैंतीस परसेंट से हट करके वहाँ दो परसेंट तीन परसेंट पे हिंदू रह गया है। कौन जिम्मेदार है? तब ये विपक्ष सोने चला जाता है। जब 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 ये आतंकवादियों के खिलाफ जो है वकील खड़े हो जाते हैं रात रात में, तो विपक्ष सोने चला जाता है। आज caa की बात होती है, nrc की बात होती है, यूसीसी की बात होती है, तो ये लोग जो है इनको मुद्दे आ जाते हैं, इनको भारत माता का विभाजन याद आता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश का विभाजन हुआ था, ये विपक्ष कहाँ चला गया था? कौन सी दाल रोटी खा रहा था?
क्या लग रहा है आपको कि ये फैसला कैसे है? क्या एक पूरा वादा निभाया गया है या कोई सियासी दांव है?
फूट, इस फैसले का नाम है फूट डालो राज करो, फूट डालो राज करो। अंग्रेजों से लोग सीखे हैं कि जनता को जनता से लड़ाओ, धर्म के नाम पर लड़ाओ, जात के नाम पर लड़ाओ, किसान को किसान से लड़ा दो, नौजवान से लड़ा दो, गरीब को जो है, आ, आ, एक दूसरे से लड़ा दो, सारे लोगों को लड़ाओ और चुपचाप राज करो। और यही इसका मकसद है, फूट डालो राज करो। इसका मतलब किसी को नागरिकता देना नहीं है। नागरिकता का कानून तो जो प्रोविजन ऑलरेडी संविधान में था पहले से, लोग नागरिक बने। आडवाणी जी कैसे नागरिक बने थे? caa आने के बाद बने हैं क्या? वो पहले से ना पाकिस्तान के नागरिक थे, भारत के नागरिक बन गए। इसलिए मैं बताना चाहता हूं कि नागरिकता संशोधन कानून सिर्फ फूट डालो राज करो कानून है।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कि जनता की अलग-अलग राय इस मुद्दे को लेकर के निकल के सामने आई। अब देखना ये होगा कि caa लागू होने के बाद क्या कुछ प्रभाव इसका देखने को मिलता है। वीडियो जर्नलिस्ट दीपक राणा के साथ शुभम पांडे, न्यूज स्टेट, लखनऊ।